आप देख रहे हैं राष्ट की आवाज हिंदी नीउच चापे मारी की जा रही थी इसी क्रम में सूचना प्राप्थोई की ग्राम सातन विगा में एक बैक्ती अपने घर में आवैध हत्यार रखे हुए है सूचना पर त्वारित कारवाई करते हुए सरपर्थम पुलीस अधिक्षक नवादा को संग्यान में दिया गया जिस पर पुलीस अधिक्षक द्वार एक SIT का गठन किया गया उक्त सूचना के आलोग में गठित SIT के द्वारा सातन विगा इस्थित मुहमद गहताव खान पिता स्वारगिय बहादूर खान ग्राम सातन विगा थाना मैसकौर जिला नवादा के घर चापे मारी किया गया और मुहमद महताव खान को वहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया नवादा जिला से सुजीत संग अनिल सर्मा के रिपोर्ट सब्सकौन, सुजी बात कर देफाक onन idya. अनिल नवाय खान जुए, और स्वारोध मिसा समान गला, डिया स्वारा गाल्ड मिसकौर खाना को एक जयनकारी मिरी, कि ठैवर्ट देसी कट्टा है, एक दो नली बंडूक है और दो पीस दो नली बंडूक की गोली है जो पकड़ाय वक्ती हैं इनके पास जो ब्रामज किया गया है इनका पूर में भी अप्राजी के दिहास रहा है संतान्वे से लेकर फिछने साल अक्टूबर तक में इनके कैस रहे चुके हैं हत्या के केस हैं आमसा के केस पूर में रहे हैं और बाकी अने जिलो में भी पाया गया है जो गया में भी इनके केस वांटेड है इसमें जो इसमें सफलता मिली है जो ठाना दक्ष के जवारा और इ इंका हथ्या लखने क्या मुखसे प्सक्राइब निखे उपसाथ इंपे 97 से हथ्या केस आमशाटा चाला रहा है और इये हथ्या इसको लेकर रंगदारी के विवाद्ये आ रहे हैं तिवा आप साथ में साथ में यह ही विताया गया है कि पूरी विमार के अपराज्यों से इनके साथ गाठ थी तो इसी से इस पच्छोड़ा है कि यह अपराद करना चाह रहे थे उसी में दुनालीम का अवैद है सर या कि पूलिस का लोटा हुआ है यह जांच का विशा है जो आप कर रहे हैं इस पर यह जांच कर रहा है